नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, मार्च माह का आखिरी दिन यानी कि 31 मार्च 2023 से आपके जीवन में इतनी बड़ी घटना होगी कि आपने सोचा भी नहीं होगा। मित्रों, जीवन का सबसे बड़ा सबक आपको मिलने वाला है। वीडियो बहुत खास होने वाली है। आइए सबसे पहले अगर नजर डालें पंचांग पर तो मित्रों 31 मार्च को आप सभी को बता देते हैं कि शुक्रवार का वार है, साथ में चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है। और मित्रों आप सभी को बता देते हैं कि पुष्य नक्षत्र का निर्माण हो रहा है, वहीं सुकर्मा एवं धृति नामक योग बन रहा है। और मित्रों सूर्य की स्थिति अगर देखें तो सूर्य तो मीन राशि में ही विराजमान रहेगा, लेकिन दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह पूरे दिन कर्क राशि पर संचार करेगा। तो अब ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का एवं नक्षत्रों की चाल का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मित्रों, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, समस्त बातें समस्त ग्रह गोचर की चाल एवं नक्षत्रों की चाल के आधार पर हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा मित्रों। आइए सबसे पहले तो सिर्फ वही भक्त इस वीडियो को लाइक करें जो अपने माता-पिता से सच्चा प्यार करते हैं और कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। मित्रों, हमारी इस छोटी सी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र लेकर आए हैं जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। मित्रों, कोई भी रिश्ता अपनी मर्जी से नहीं जुड़ता, क्योंकि आपको कब, कहाँ, किससे मिलना है यह सिर्फ ऊपर वाला तय करता है। इसलिए मित्रों, यदि जीवन में कुछ गलत फैसले हो जाए, कुछ गलत रिश्ते भी बन जाए, तो घबराइएगा नहीं, क्योंकि हर रिश्ते की डोर ऊपर वाले के हाथ में होती है।
वे उसे संजोना अच्छे से जानते हैं। इसलिए मित्रों, हमेशा ईश्वर पर विश्वास रखिएगा। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। मित्रों, आज आपको अपनी सेहत की चिंता करने की कतई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका स्वास्थ्य बहुत बेहतरीन बना हुआ है। आपके आसपास के जो लोग हैं वह आपको प्रोत्साहित करेंगे और आपको सराहेंगे। मित्रों, आपके आसपास के लोग आपकी ऊर्जा में चार चांद लगाएंगे और व्यापार में अच्छा खासा मुनाफा होने की आपको संभावना बन रही है। मित्रों, व्यापार में आप बहुत बढ़िया लाभ कमाने में सक्षम हो पाएंगे और आपने बिजनेस को नई ऊंचाइयां देने के लिए जो योजनाएं बनाई हैं उन योजनाओं को मूर्त रूप देने का बहुत बेहतरीन समय चल रहा है। मित्रों, वे योजनाएं आपको ऊंचाइयों पर लेकर जाएगी और फिर आप मित्रों अच्छा खासा लाभ कमाने में भी सक्षम हो जाएंगे। साथ ही बता देते हैं कि परिवार के लोगों को आपको साथ में लेकर चलना है। मित्रों, परिवार के लोगों के बीच इस वक्त पैसों को लेकर कहा सुनी हो सकती है। पैसों पर मित्रों हर कोई मरता है, किसे आज के युग में पैसों की जरूरत नहीं है। मित्रों, अपने प्रिय से कोई तल्ख बर्ताव ना करें और ना ही कोई तल्ख बात कहें। बता देते हैं कि पैसों के मामलों में आपको परिवार के सभी लोगों को स्पष्ट सलाह देनी चाहिए और बात जितनी जल्दी हो सके बिगड़ने से पहले सुलझाने की आपको ज़रूरत होगी। मित्रों, कार्य क्षेत्र में अपने काम में आप प्रगति देखेंगे। आप देखेंगे कि कार्य धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ रहा है और अच्छा खासा लाभ आप कमा रहे हैं। समय की नज़ाकत को देखते हुए आप अपने लिए समय निकाल सकते हैं, लेकिन ऑफिस के किसी काम के अचानक आ जाने के कारण आप ऐसा करने में सफल नहीं हो पाएंगे। मित्रों, आपका जीवन साथी आपसे नाराज हो सकता है क्योंकि आप उनसे कोई बात साझा करना भूल गए थे और अब वह बात याद आई है, तो इस वजह से थोड़ी सी दिक्कत होगी। मित्रों, एक लाल मिर्च, 27 मैसूर की दाल के दाने तथा 5 लाल फूल लेकर किसी भी हनुमान मंदिर में चढ़ाएं। इससे पारिवारिक जीवन की खुशियां बढ़ने लगेगी।
आपको काफ़ी लंबे समय से जो बीमारी चल रही थी और जिसके लिए आपने बहुत भाग दौड़ की थी, बहुत पैसा खर्च किया था, लेकिन उससे छुटकारा नहीं मिला था, तो इस समय के अंतराल में आपको मित्रों उन बीमारियों से छुटकारा मिल सकता है। मित्रों, आप अपने घर के सदस्यों को किसी धार्मिक यात्रा पर या किसी मनोरंजन यात्रा पर घुमाने ले जा सकते हैं और आपका काफ़ी धन खर्च भी हो सकता है। मित्रों, आप कमाते किसके लिए हैं? परिवार के लिए ही कमाते हैं। तो परिवार के लोगों के ऊपर धन खर्च करने के पहले मित्रों बिल्कुल नहीं सोचना है, क्योंकि परिवार खुश रहेगा तो आप खुश रहेंगे। बता देते हैं कि बहन की शादी की खबर आपके लिए खुशी का सबब लेकर आएगी। आपकी जो विवाह योग्य बहन है उसका रिश्ता अचानक कहीं तय हो सकता है। हालांकि उससे दूर होने का ख्याल आपको उदास भी कर सकता है, लेकिन आपको भविष्य के बारे में सोचना छोड़ वर्तमान का पूरा आनंद लेना चाहिए। मित्रों, बता देते हैं कि अपने यारों से, अपने मित्रों से बहुत संभल कर बात करने की आपको ज़रूरत है, क्योंकि संकेत मिल रहे हैं कि दोस्ती में दरार पड़ने की आशंका है और कार्य क्षेत्र में अचानक आपके काम की छानबीन हो सकती है। अचानक आपके काम में चार चांद लग सकते हैं। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि ऐसे में अगर आपने कोई गलती की होगी तो आपको इसका भुगतान करना पड़ सकता है, क्योंकि बहुत गहरी छानबीन होने वाली है। मित्रों, बता देते हैं कि कारोबारी को अपने कारोबार को नई दिशा देने के बारे में विचार कर सकते हैं और आप सारे रिश्तों और रिश्तेदारों से दूर होकर अपना दिन किसी ऐसी जगह पर बिताना पसंद करेंगे जहां जाकर आपको शांति प्राप्त होती है। लोगों की दखलंदाजी वैवाहिक जीवन में परेशानी खड़ी कर सकती है। तो आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, यदि आप प्रतिदिन पुण्यशाली बनना चाहते हैं तो पुण्यशाली बनने के पांच रास्ते हैं। चींटियों को आटा डालें। मित्रों, चींटियों को आटा डालने से कर्ज से छुटकारा मिलता है और घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। दूसरा है, मछलियों को आटे की गोली खिलाएं। मछलियों को आटे की गोली खिलाने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है मित्रों, और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है और घर में सुख शांति बनी रहती है। मित्रों, पक्षियों को दाना खिलाने से नौ ग्रह मजबूत होते हैं और सभी कार्यों में तरक्की मिलती है।
साथ ही कुत्ते को रोटी खिलाने से राहु, केतु और शनि और दुश्मन शांत रहते हैं। और मित्रों, गौ माता को रोटी या घास खिलाने से समस्त देवी देवता और पितृगण खुश होते हैं। तो ये छोटे छोटे उपायों से आप भाग्यशाली बन सकते हैं और अच्छा खासा लाभ भी कमा सकते हैं। वही मित्रों, आपको एक उपाय और बताते हैं कि सुबह उठकर अपनी हथेलियों के दर्शन करना बहुत शुभ माना जाता है। तो यह उपाय और सटीक राशिफल अगर आपको पसंद आए हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़।